हाई फ्रेंड्स संगीता मिश्वरुक चैनल पर आपका स्वागत है फ्रेंड्स पालक और मेथी की हम सब्जी या पूरी पराथे अकसर बनाते हैं पर आज हम पालक और मेथी का कॉंबिनेशन राइस के साथ करेंगे और एक बहुत ही यूनिक और टेस्टी रेसिपी इससे की मेरी रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंच जाएंगे ग्रीन पालक मेथी राइस बनाने के लिए हमें चाहिए ब्लेक पेपर पाउडर काली मिरच का पाउडर नमग रोस्टेट जीरा पाउडर साबुत जीरा और खड़े मसाले में हमने लिया है दो तेज पत्ता एक दालचीने का टुकड़ा चार लॉग दो हरी इलाइची और हमें लेना है घी बगार के लिए और एक प्याज को हमने बारिक कट कर लिया है अध्रक को भी हमने लंबे जुलियन्स में कट किया है और हरी मिच को भी मैंने लंबे पत्ले टुकड़ों में कट किया है पालक को ब्लांच करना है इसके लिए मैंने गरम पानी करने के लिए रखा है पानी में उबाला गया है अब हम इसमें पालक डाल देते हैं पालक को हम दो मिनिट के लिए उबलती हो पानी में रखेंगे और तुरंथ निकाल लेंगे दो मिनिट हो गए हैं अब हम गेश को बंद कर देंगे और सारा पानी इसमें से स्ट्रेंड कर लेंगे और तुरंथ ही इस पर मैं थोड़ा सा थंडा पानी डाल देती हूँ के अब 직हां झाथ है कि कलर भी अच्छा रहेगा और अब हम इसको टंडा करके हैं फिर से वंने पी सना आ case । 500 gram conhe verrass लिए सय इसको साफ दो कि बारिक क्ट कर लेंगे इस मेथी को साफ दो कर ओर फूर प्रोसेसर से बारिक चोप प्रॉसेसर से इसे बारिक कर लिया है या आज प्राइब बिना लिया है और पालक यह जोने एक पॉलल कुड रइस लिये है हम इस रेसिपी में यूज कर सकते हैं अब हम आगे की प्रोसेस करते हैं अब हम राइस में बगार लगाने के लिए पेन में हम एक चम्मच घी लेंगे और एक चम्मच तेल लेंगे अब यह हमारा तेल और गी गरम हो गया है हम इस पर आलेंगे एक टीस्पून जीरा थोड़ा सा प्रॉमिनेंट फ्रेवर जीरा ज्यादा डालेंगे हम इसमें और गेस को थोड़ा स्लोक कर देते हैं खड़े मसाले में हम दो तेज पत्ता दाल चिनी का टुकड़ा और हरी इला अब इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा इसको सोते होने देंगे खड़े मसाले थोड़े से सोते हो जाए इसमें फिर हम दालेंगे इसमें एक प्याज बारिक कटा हुआ एक 8-8 मिनिट के लिए हमने प्याज को भी अच्छी तरह सोते कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे अध्रक मैंने इस तरह से जूजियन्स कट किये हैं अध्रक का भी बहुत अच्छा प्रॉमिनेंट फ्लेवर हैं बड़ा टुकड़ा अध्रक का और हमने लाल मिर्ष इसमें यूज नहीं कर रहे हैं इसलिए हम दो ग्रीन चीली में लिए लंबी पतली कटकर के लिए अध्रप और मीज को भी 30 सेकंड के लिए सोटे कर लिया है इसमें तेल में और अब हम इसमें डालेंगे बारिक कटीवी मेथी मेथी का वॉल्यूम खुड़ा श्रिंक हो जाता है और अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और बिना ढके हुए ही थोड़ा सा मेथी को हम कूप कर लेते हैं कि दो मिनिट के लिए दिमी आज पर ही हमने मेथी को कुप कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे पालक की प्यूरी अलमुस्त दो बड़े चमज पालक की प्यूरी है यह मिक्स कर देते हैं पालक मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे रोस्टेट जीरा पाउडर हाफ स्टी स्पूल और काली मिरच का पाउडर हम इसमें मिक्स कर देते हैं हाफ स्टी स्पूल काली मिरच का पाउडर और जीरा पाउडर भी हमने अच्छी तरह मिक्स कर दिया है एक त्राय टेक्स्चर नहीं होना चाहिए पालक का भी और मेथी का अब हम इसमें यह कुक राइस मिक्स कर देंगे के राइस को कुक करते वक्त मैंने तोडा नमक और गी डालका इसी कुक किया है चावल को ढालने के पाल हमें एक दब हल्के हाद से घिलाना है जिससे की चावल हमारा अच्छा खिला खिला टेक्स्चर रहेगा और हम इस तरह से पेन से भी मिक्स कर सकते हैं राइस को इसके पहले मैंने कॉली फ्लावर राइस कॉन राइस और वेच फ्राइड रेस की रेसिपी यूट्यूब पर अप्लोड की है डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी प्लेलिस्ट दिखाई दे रही है फ्रेंस आप जरूर आपको ये फ्राइड राइस की रेसिपी देखिए और ये ग्रीन राइस भी बहुत ही टेस्टी एकदम यूनिक रेसिपी है पसंद आए रेसिपी तो लाइफ जरूर कीजिए ये राइस हमारे तयार हो गए है अब मैं इसकी प्लेटिंग करते हूं यह हमारा बहुत ही टेस और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए थैंक्स